इस्टूजेंट्स यह हमारे सवाल है, वैल्यू निकाल ले हमको, सबसे पहले 4 x sin 30, sin 30 की वैल्यू होती ही 1 x 2 and 2 x cos 60, cos 60 की वैल्यू होती ही 1 x 2, sin 90 की वैल्यू होती ही 1 and cos 0 की वैल्यू होती ही 1, 2 x 1 and ये है हमारा 4, 5, 5, 4 इसे solve करते हैं, ये हमारा हो जाएगा 2, 1, 1, 2, 4, 5, 5, 4, multiply करेंगे, 2 x 4, 2 x 4 plus 1 x 5, 2 x 5 plus 1 x 4 and 1 x 4 plus 2 x 5, 1 x 5 plus 2 x 4 so, ये हमारा हो जाएगा 8 plus 5, 13 and ये हमारा हो जाएगा 14 and next उपर भी हमारा हो जाएगा 14 और 13 जो कि हमारा